Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स फाइनली हम एक नया वीडियो लेकर के आ गए हैं जिसमें आपको हम बताएंगे कि bina credit card के आप loan pe phone kaise le सकते हैं। इस पे बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि कोई आप ऐसा वीडियो लाओ जिसमें हम bina credit card के loan pe phone ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप आधार कार्ड और पैन कार्ड पर आप loan pe phone ले सकते हैं। अगर आपका खुद का आधार कार्ड पैन कार्ड नहीं है तो आप अपने फैमिली मेंबर का भी यूज कर सकते हैं, फैमिली मेंबर के नाम से आप मंगवा सकते हैं। तो किस तरीके से आप आधार कार्ड और पैन कार्ड पर loan pe phone ले सकते हैं, आज की इस वीडियो में पूरा डिटेल्स में बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं वीडियो को स्टार्ट।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना होगा और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में आपको टैप करना है स्नैप मिंट, आपको स्नैप मिंट सर्च कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे स्नैप मिंट हम सर्च किए हैं तो यहाँ पे फर्स्ट में ही ये ऐप आ गया है, तो इस पर हम क्लिक करते हैं। आपको ये ही ऐप डाउनलोड करना है जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं कि ये कौन सा ऐप है और यहाँ से यही ऐप को आपको इंस्टॉल करना है जो कि Snap Mint shop on EMI without credit card. तो आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे आपको ओपन करना होगा। ओपन करने से पहले यहाँ पे हम नीचे आपको दिखा दें तो इसका डाउनलोडिंग आप देख सकते हैं कि 1 मिलियन डाउनलोडिंग है और यहाँ पे रेटिंग की बात की जाए तो 4.3 का रेटिंग है, जो कि यहाँ पे लोगों ने जो रेटिंग दिया काफ़ी अच्छा पाया गया है, जैसा मैंने पढ़ा भी है रिव्यू में। तो फ्रेंड्स इसे हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं everyone can buy on 0% EMI। तो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट पेज आ गया है, तो कुछ इस तरीके से नेक्स्ट पेज आ गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे तीसरा नंबर में नीचे में यहाँ पे आप देख रहे हैं लॉगिन और सिंग अप का ऑप्शन आ रहा है, तो उसे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर मेरा शो कर गया है, जो कि मैंने ब्लर किया हुआ हूँ सिक्योरिटी पर्पज़ के कारण। तो मोबाइल नंबर पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे मोबाइल नंबर यहाँ पे आ गया। इसके बाद हम करते हैं सिंग इन पे क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओटीपी आ गया है मेरे मोबाइल नंबर पे। तो ओटीपी आने के बाद यहाँ पे आपको ओटीपी को टैप कर देना है। अगर फ्रेंड्स आपके मोबाइल पे ओटीपी नहीं आया तो आप रीसेंड का भी ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं, रीसेंड भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम ओटीपी टैप कर देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम ओटीपी टैप कर दिए हैं। इसके बाद हम टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ पे टिक कर देंगे और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक न्यू पेज ओपन होगा कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये पॉपअप शो कर रहा है, तो इसको हम एक्सेप्ट करते हैं। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे will be using the app, इस पर हम क्लिक करते हैं, अलाउ करते हैं, अलाउ करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ गया है। यहाँ पे लोकेशन को भी आपको ऑन करना होगा।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे हैं कि 0% इंटरेस्ट आपसे लिया जाएगा। यहाँ पे आप कोई भी प्रोडक्ट को देखेंगे तो 0% इंटरेस्ट बताया जा रहा है। तो फ्रेंड्स आपको जो भी प्रोडक्ट लेना है तो यहाँ से आपको सर्च बार में आना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम सीधे कर लेते हैं मोबाइल वाले ऑप्शन पे, और मोबाइल वाले ऑप्शन पे हम क्लिक किए हैं तो यहाँ पे बहुत सारे मोबाइल्स आ गए हैं। तो फ्रेंड्स जो भी आपको मोबाइल लेना है उसे आप सर्च भी कर सकते हैं या यहाँ से आप डायरेक्ट देख भी सकते हैं। तो फ्रेंड्स मान लेते हैं कि हमको एक ये वाला मोबाइल लेना है, ठीक है, ये ओप्पो ए पंद्रह एस मोबाइल लेना है। तो इस पर हम क्लिक कर लिए हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका प्राइस है बारह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये और इसका डिटेल्स भी यहाँ से आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जीरो परसेंट ई एम आई लगेगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं buy on three months E M I, buy on six months E M I और ये ऐसे ही करके जो कि नौ मंथ्स है और ट्वेल्व मंथ्स है। तो फ्रेंड्स आपको कितने मंथ्स के लिए लेना है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। तो फ्रेंड्स हम मान लेते हैं कि आपको थ्री मंथ्स के लिए ही लेना है तो आपको क्या करना होगा, तो आपको थ्री मंथ्स वाले पे क्लिक करना होगा। फ्रेंड्स यहाँ पे अगर थ्री मंथ्स के लिए लेते हैं तो थ्री मंथ्स में आपको लगेगा बारह सौ अंठानवे रुपये डाउन पेमेंट, जो कि बारह सौ अंठानवे रुपये डाउन पेमेंट लगेगा और अड़तीस सौ चौरानवे रुपये आपका ई एम आई बनेगा। अगर आप सिक्स मंथ्स के लिए लेते हैं तो बारह सौ अंठानवे रुपये डाउन पेमेंट और दो हज़ार छियासी रुपये आपको जो कि पर मंथ देना पड़ेगा सिक्स मंथ्स तक। अगर नाइन मंथ्स के लिए लेते हैं तो बारह सौ अंठानवे रुपये डाउन पेमेंट और चौदह सौ चौवालीस रुपये ई एम आई बनेगा। अगर आप ट्वेल्व मंथ्स के लिए करवाते हैं तो ग्यारह सौ उनचास रुपये ई एम आई बनेगा और बारह सौ अंठानवे रुपये डाउन पेमेंट। तो फ्रेंड्स अगर आप कोई भी इसमें से लेते हैं तो बारह सौ अंठानवे रुपये ही आपसे जो कि डाउन पेमेंट लिया जाएगा और EMI आप अपने तरफ अपने हिसाब से लगा सकते हैं जो भी करना हो। तो फ्रेंड्स हम मान लेते हैं कि आपको ट्वेल्व मंथ्स के लिए ही करना है तो यहाँ पे हम buy on twelve months EMI पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको फर्स्ट में क्या करना है, आपका जो फर्स्ट नेम होगा वो आपको टैप कर लेना है और यहाँ पे लास्ट नेम टैप कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको पेन नंबर टैप करना है जो आपका पेन नंबर है और यहाँ पे आपको ईमेल आईडी अपना टैप करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से लगा लेना है डेट ऑफ बर्थ। इसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे रेसिडेंस पिन कोड, तो आपका जो भी एरिया पिन कोड होगा वो टैप कर लेना है और यहाँ पे जेंडर है ये आपको जो कि सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। और यहाँ पे आपको सेलेक्ट प्रपोजन, तो इस पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप सेल्फ एम्प्लॉयड कर सकते हैं या सैलरीड कर सकते हैं या डिलीवरी स्टाफ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सेल्फ एम्प्लॉयड ही सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम इतना डिटेल्स पहले हम फिल कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम सभी डिटेल्स को फिलअप कर चुके हैं। इसके बाद हम टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ पे टिक करके, और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने एक न्यू पेज आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपसे पूछा जाएगा यहाँ पर आपका मंथली इनकम क्या है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मंथली इनकम हम कर देते हैं तीस हज़ार रुपये और यहाँ पे हम तीस हज़ार कर दिए। इसके बाद हम नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम क्या करते हैं, फिर से यहाँ पे बाय ऑन ट्वेल्व मंथ्स पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डायरेक्ट यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ गया है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे एरिया एरिया का जो विलेज होगा विलेज मांग रहा है। इसके बाद लैंडमार्क मांग, मांग रहा है और यहाँ पे पिन कोड ऑटो फिल है, ठीक है। तो ये हम डिटेल्स फिलअप कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हम ये डिटेल्स फिलअप कर चुके हैं। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ गया है नेक्स्ट करने के बाद। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मांगा जा रहा है we validate your identification from central KYC registration C KYC please confirm that the address is was your home address. तो फ्रेंड्स ये एड्रेस कंफर्म है या नहीं, इसको आपको चेक कर लेना है। इसके बाद हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। सिक्योरिटी पर्पस के कारण मैंने ब्लर किया हुआ है। तो यहाँ पे मांगा जा रहा है आईडी प्रूफ एंड सेल्फी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम आपको बोलेंगे कि सेल्फी आपको अपलोड करना होगा, जो कि आपको कैमरा डायरेक्ट करके करना होगा। तो यहाँ पे हम वीडियो के सामने ही कैमरा ऑन कर लिया और यहाँ पे हम फोटो क्लिक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने आपके सामने फ़ोटो क्लिक कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, जो कि यहाँ पे अभी अपलोड हो रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ आया नहीं, तो फिर से हम इस पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे फिर से हम क्लिक करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सेल्फी जो मैंने लिया है वो नीचे में यहाँ पे आ चुका है। इसके बाद हम नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑर्डर डिटेल्स आ गया है। यहाँ पे plan details for order number, तो ऑर्डर नंबर भी आ गया, ऑर्डर वैल्यू भी बारह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये और डाउन पेमेंट जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर रुपये लग रहा है और EMI जो बन रहा है ग्यारह सौ छिहत्तर रुपये पर मंथ देना पड़ेगा, जो कि ट्वेल्व मंथ्स के लिए। तो इसे हम जोड़ते हैं कि मुझे कितना एक्स्ट्रा चार्ज लग रहा है। तो ग्यारह सौ छिहत्तर को हम पहले जोड़ लेते हैं कि कितना एक्स्ट्रा लगा जा रहा है। तो ग्यारह सौ छिहत्तर इंटू ट्वेल्व मंथ्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे हैं कि चौदह हज़ार एक सौ बारह रुपये और प्लस यहाँ पे उन्नीस सौ अठहत्तर रुपये, उन्नीस सौ अठहत्तर रुपये। तो यहाँ पे सोलह हज़ार नब्बे रुपये लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे सोलह हज़ार नब्बे रुपये लग रहा है, जो कि बारह हज़ार नौ सौ अस्सी का प्रोडक्ट है, तो माइनस बारह नौ सौ अस्सी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे तीन हज़ार एक सौ दस रुपये एक्स्ट्रा चार्ज लिया जा रहा है। तो यहाँ पे तीन हज़ार एक सौ दस रुपये मुझे एक्स्ट्रा चार्ज यहाँ पे पड़ रहा है, जो कि बारह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये का मोबाइल है, जिसमें इकतीस सौ दस रुपये एक्स्ट्रा चार्ज लिया जा रहा है। तो फ्रेंड्स हम पहले आपको बता दें कि क्यों एक्स्ट्रा चार्ज लिया जा रहा है। तो फ्रेंड्स एक्स्ट्रा चार्ज जो लिया जा रहा है, तो देखिए इसमें जो है प्रोसेसिंग फ़ी भी जोड़ा जाता है, और इसमें जो आपको अगर कोई लोन अप्रूवल करता है जो कि कम डाउन पेमेंट पे, तो कुछ ना कुछ आपसे एक्स्ट्रा चार्ज लेगा ही। और अगर आप बजाज के साथ जुड़ते हैं या कोई भी अदर भी आपके साथ जुड़ते हैं, अगर किसी भी कंपनी से आप फाइनेंस करवाते हैं तो उसमें डाउन पेमेंट ज़्यादा आपसे लिया जाएगा, प्लस वहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ी भी आपसे आ, करेगा प्रोसेसिंग फ़ी। वहाँ पे अगर बजाज के साथ जुड़ते हैं तो आपसे कार्ड भी बनवाया जाएगा। तो उस वक्त अगर लोगों के पास पैसा नहीं होता है तो उस वक्त काफ़ी ज़्यादा पड़ जाता है, लेकिन अगर इससे आप लेते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा जो कि बेहतर होगा आपके लिए। तो यहाँ पे आपको अगर तेरह हज़ार रुपये समथिंग आप मान सकते हैं, तेरह हज़ार रुपये का आपको लोन अप्रूवल मिल रहा है मात्र दो हज़ार में, उन्नीस सौ अठहत्तर रुपये आप डाउन पेमेंट करते हैं और तेरह हज़ार का जो अप्रूवल मिल रहा है तो काफ़ी ज़्यादा हद तक सही है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सेटअप EMI इंस्ट्रक्शंस पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं setup EMI with debit card net banking, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट बैंक करना है और जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है वो बैंक आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे account number, account holder name, IFSC code और अकाउंट टाइप, यहाँ पे सेविंग है या करंट, ये आपको सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपके पास डेबिट कार्ड है या नेट बैंकिंग, वो आपको सिलेक्ट करना होगा। अगर डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड पे आपको सिलेक्ट करना होगा, नेट बैंकिंग है तो नेट बैंकिंग पे आपको सिलेक्ट करना होगा और वहाँ पे आपको वेरीफाई करना होगा आपके अपने अकाउंट से। और पैसा जो है, जो भी EMI बनेगा वो आपके अकाउंट से डेबिट होगा, हर महीने आपके अकाउंट से ही डेबिट हो जाएगा, जो कि रिमाइंडर भी आपको इसके तरफ से मैसेज भी जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अल्टरनेट नंबर आपको एक डालना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ पे जो कंडीशन है इसको आपको एक्सेप्ट करना होगा। यहाँ पे नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना होगा तो यहाँ पे प्रोडक्ट जो कि ऑर्डर हो जाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको हम बता दें कि कितने दिन में आपके घर पे ऑर्डर जो कि पहुँचा दिया जाएगा, कितने दिन में आपको पास डिलीवर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप करीब मान सकते हैं कि 10 दिनों के अंदर में आपके घर पे डिलीवर कर दिया जाएगा।
फ्रेंड्स आप एक चीज सोच रहे होंगे कि डाउन पेमेंट तो लिया ही नहीं, तो फ्रेंड्स हम बता दें कि ये जो आप अकाउंट डिटेल्स फिलअप करके नेक्स्ट वाले पेज पे जाएंगे तो वहां पे आपको डाउन पेमेंट पे करने के लिए बोला जाएगा, तो वहां पे आपको डाउन पेमेंट पे करना होगा, उसके बाद ही डिलीवरी कंफर्म होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम अकाउंट डिटेल्स इसलिए फिलअप नहीं किए हैं क्योंकि मुझे ऑर्डर करना नहीं था, बस हम डेमो के लिए आप लोगों को बताए थे, तो मुझे ऑर्डर करना नहीं था, इस कारण से मैंने अकाउंट डिटेल्स फिलअप नहीं किया है।
अगर आपको लेना है तो आप सभी डिटेल्स फिलअप करके आप आसानी से ऑर्डर कर सकते हैं, जो कि मैंने इस वीडियो में सारा डिटेल्स में बताया कि किस तरीके से आपको ऑर्डर करना है। और फ्रेंड्स अगर अभी भी आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, और साथ ही आप हमसे इंस्टाग्राम पे भी बात कर सकते हैं, जो कि इंस्टाग्राम का आईडी वीडियो के स्क्रीन पे शो कर रहा होगा। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।